हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस प्रकार आप Tv के साथ M P five kit को कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे दोस्तों आप अपने कार्ड की वीडियोस और फ़ोटोज़ को Tv पर देख पाएंगे। साथ ही में दोस्तों आप इसमें ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर पाएंगे और मोबाइल से जो गाना बजेगा आप उसको Tv पर भी सुन पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसको बनाने के लिए आपको M P five kit की ज़रूरत पड़ेगी, जिसको आपको अमेज़न से या फिर मार्केट से परचेस करना होगा। इसके साथ ही दोस्तों आपको एक रिमोट भी मिलता है जिससे पूरा सिस्टम कंट्रोल होता है। इसके बाद दोस्तों अब हम बात करते हैं इसको कनेक्ट करने की। तो कनेक्ट करने के लिए इसके साथ आपको वायर्स मिलते हैं, कुछ इस प्रकार के आपको वायर्स मिलेंगे। दोस्तों ये हमारी ऑडियो आउटपुट के लिए वायर्स हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको इसमें वीडियो आउटपुट के लिए भी एक पिन मिल जाती है, कुछ इस प्रकार की। इसमें आपको दो वायर्स मिलेंगे। अब इसके बाद दोस्तों इस M P five kit को फाइव वोल्ट देने के लिए भी इस प्रकार की एक पिन मिलेगी। इसके बाद दोस्तों आपको आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार की दो पिन खरीद कर लेकर आना है मार्केट से, जिससे हम वीडियो और ऑडियो को आउटपुट करेंगे। कुछ इस प्रकार की दोस्तों आपको एक female charging pin की ज़रूरत पड़ेगी, जिससे हम दोस्तों जो जो चार्जर का फाइव वोल्ट करंट रहता है उसको हम M P five kit में कनेक्ट करेंगे। अब दोस्तों अब हम इसकी वायरिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं जो सबसे पहली वाली पिन है वो हमारी वीडियो आउटपुट के लिए पिन है, जिसमें दोस्तों आप देख सकते हैं दो वायर्स हैं। तो कुछ इस प्रकार की आपको एक पिन की ज़रूरत होगी और इसको आप कुछ इस प्रकार से लगा देंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमने वीडियो आउटपुट के लिए एक पिन लगा दी है। अब इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं जो रेड कलर का बॉक्स है उसमें हमको फाइव वोल्ट इनपुट करंट देना होता है। तो अभी हम इसमें एक चार्जर का यूज़ करेंगे मोबाइल के, तो आप इसमें बारह वोल्ट भी दे सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार की दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया था, आपको इसके साथ एक पिन मिलने वाली है, इसको आप इसमें कनेक्ट कर देंगे। अब इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं जो तीसरे नंबर वाली पिन है उससे हमको ऑडियो आउटपुट वाली पिन को कनेक्ट करना है। आप देख सकते हैं इसमें इससे दोस्तों ऑडियो आउटपुट हमको मिलेगा। इसके लिए आपको मैंने बताया था पहले भी, कुछ इस प्रकार की एक पिन आपको मिल जाती है। इसमें दोस्तों चार वायर रहेंगे। रेड वाला वायर दोस्तों आपका एफ एम का एंटीना है और बाकी तीन वाले आपके ग्राउंड और लेफ्ट प्लस राइट है। इसके अलावा दोस्तों इसमें चौथे नंबर की जो पिन है उसमें यदि आप कभी भी माइक कनेक्ट करना चाहते हैं तो ऑडियो इनपुट के लिए वो पिन इसमें दी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार की हमने मार्केट से पिन परचेज़ की थी, इनको हमको कनेक्ट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले जो हम वीडियो आउटपुट के लिए जो हमने वायर लगाए हैं हमारे M P five kit के, उसमें दो वायर हैं, उनको आपको कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है।
इस प्रकार से ही दोस्तों आपको इनको कनेक्ट करना है। यदि आप इनको उल्टा लगा देंगे दोस्तों तो जो टीवी रहेगी उसमें वीडियो आउटपुट आपको नहीं मिलने वाला। यदि आपको वीडियो आउटपुट ना मिले तो आप इन वायर्स को एक बार चेंज कर कर ज़रूर देख लें। इसके बाद दोस्तों ये रेड कलर का बॉक्स है, इसमें हमको फाइव वोल्ट करंट देना होता है। तो इसको कनेक्ट करने के लिए हमने एक female charging pin ली है, जिसमें आप देख सकते हैं दो वायर हैं, एक रेड है और एक ब्लैक है। तो सबसे पहले आपको इन वायर्स की पहचान करनी है, इनमें रेड जो पॉजिटिव और नेगेटिव। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर वाला वायर जो है हमारा ग्राउंड वायर है, ग्राउंड मतलब नेगेटिव वायर है। तो दोस्तों दूसरा वाला वायर हमारा पॉजिटिव वायर होगा। तो कुछ इस प्रकार से हमने इनकी पहचान कर ली है। इसके बाद हम जो female charging pin है उसका ब्लैक हम ग्राउंड के साथ कनेक्ट करेंगे और जो रेड कलर का वायर रहेगा उसको हम पॉजिटिव के साथ कनेक्ट कर देंगे। इससे दोस्तों आप जो मोबाइल का चार्जर रहता है उसको कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे mp five kit को पावर मिलेगी। अब इसके बाद ऑडियो आउटपुट के लिए आप देख सकते हैं इसमें जो चार पिन है, तो रेड वाला वायर हमारा एफ एम एंटीना है। इसके अलावा अभी आप देख सकते हैं तीन पिन है। तो आप इसमें कोई भी ग्राउंड और लेफ्ट वाली पिन आप ले सकते हैं। तो दोस्तों हमने ग्राउंड और लेफ्ट वाली पिन हम इसमें ले रहे हैं। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार की आपको ऑडियो आउटपुट के लिए एक पिन लेकर आना है और कुछ इस प्रकार से आपको इसकी वायरिंग कर देनी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने पूरे वायर्स को कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद आपको कुछ इस प्रकार की केबल्स की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं जो वाइट वाली पिन है उसको हमने वीडियो आउटपुट वाली पिन के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं जो रेड वाली पिन है उसको हमने ऑडियो आउटपुट वाली पिन के साथ कनेक्ट कर दिया है। तो कुछ इस प्रकार से आपको केबल्स को कनेक्ट कर देना है। अब इसके बाद दोस्तों आपको इसमें जो चार्जर यूज़ करते हैं मोबाइल वाला, मोबाइल चार्ज करने के लिए हम चार्जर यूज़ करते हैं, उसको कनेक्ट करना है। तो कुछ इस प्रकार से आप इसको कनेक्ट कर देंगे। तो ये पूरा दोस्तों जो हमारा सर्किट है जिसकी हमको पूरी पिन कनेक्ट करनी थी ये हो चुकी है। इसके बाद हमको इनको इन पिन्स को हमको टीवी में कनेक्ट करना है। आप देख सकते हैं दोस्तों जो वाइट वाली पिन है वो हमारी वीडियो के लिए है और रेड वाली पिन हमारी ऑडियो इनपुट के लिए है। ओके दोस्तों, आप इसमें दोस्तों कोई भी टीवी ले सकते हैं, चाहे वो आपकी पुरानी टीवी हो या फिर कोई भी नई टीवी हो, हर टीवी में ये काम करेगा। आप देख सकते हैं जो टीवी के पीछे वाली पिन रहती हैं कुछ इस प्रकार की होती हैं। तो वीडियो वाली पिन में आपको जो वाइट वाली पिन है उसको कनेक्ट कर देना है और दोस्तों जो ऑडियो इनपुट वाली पिन है उसमें आपको रेड वाली पिन को कनेक्ट कर देना है।
तो इसके पूरे कनेक्शन हो चुके हैं दोस्तों। अब हम टीवी को ऑन करने वाले हैं। तो दोस्तों आप जैसे ही टीवी को ऑन करेंगे तो आपको एक बात का बहुत ध्यान रखना है कि जो हमारी टीवी है उसको हमको सबसे पहले ए वी आई मोड पर सिलेक्ट कर देना है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमने ए वी आई पर सिलेक्ट कर दिया है। इसके बाद हमने जो चार्जर था उसको पावर दी है, जिससे जो हमारा एम पी फाइव kit है वो ऑन हो चुका है। कुछ इस प्रकार से ये पूरा काम करेगा, आप देख सकते हैं दोस्तों। इससे आप एफ एम चला सकते हैं, म्यूज़िक चला सकते हैं, इसमें आप कार्ड भी लगा सकते हैं जिससे आप वीडियोस चला सकते हैं, वो भी एच डी में। इसके अलावा भी आप इससे ब्लूटूथ को भी कनेक्ट कर पाएंगे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही में आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।